Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे 26 August 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है, यानी वुमेन्स इक्वालिटी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो हर साल 26 अगस्त को महिला समानता दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, यह दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि जो महिलाओं के राइट्स हैं, जो उनके अधिकार हैं, उनमें समानता आए और समानता के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। क्योंकि जो सभी को अधिकार दिए गए हैं उसी प्रकार के अधिकार महिलाओं को भी दिए जाएं, इसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। अब बात आती है थीम की। तो दोस्तों 2023 की जो थीम है वो है आलिंगन समानता, यानी एम्ब्रेस इक्वालिटी। तो ये जो थीम है ये 2021 से लेकर 2026 तक के लिए रखी गई है। तो इस साल की भी थीम क्या हो जाएगी? Embrace equality. 1971 में अमेरिकी कांग्रेस ने महिला अधिकारों का सम्मान करने के लिए ऑफिशियली तौर पर महिला समानता दिवस की स्थापना की थी। दोस्तों, यहां पर दिवस की बात आई है तो अगस्त माह में अब तक मनाए गए जो इंपॉर्टेंट डे हैं उनको एक बार डिस्कस कर लेते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं, तो आप इन्हें नोट डाउन जरूर करिएगा। विश्व जल सप्ताह 20 से 24 अगस्त तक मनाया गया है। दास व्यापार और उसके उन्मूलन के स्मृति के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 23 अगस्त को मनाया जाता है। विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस 21 अगस्त को मनाया जाता है। आतंकवाद के पीड़ितों को स्मरण और श्रद्धांजलि का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 21 अगस्त को मनाया जाता है। विश्व मच्छर दिवस 20 अगस्त को मनाया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रीय सद्भावना दिवस 20 अगस्त को, विश्व फोटोग्राफी दिवस 19 अगस्त को, विश्व मानवतावादी दिवस 19 अगस्त को, पारसी नववर्ष भारत में मनाया गया है 16 अगस्त को, अटल बिहारी वाजपेयी जी की पुण्यतिथि 16 अगस्त को मनाई गई है। भारत का स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस 14 अगस्त को, विश्व अंगदान दिवस 13 अगस्त को और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त को और विश्व हाथी दिवस भी 12 अगस्त को ही मनाया जाता है। विश्व जैव ईंधन दिवस 10 अगस्त को, विश्व शेर दिवस 10 अगस्त को, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस 7 अगस्त को, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 7 अगस्त को, हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को और वर्ल्ड वाइड वेब डे मनाया जाता है 1 अगस्त को। इसके अलावा दोस्तों याद रखिएगा, विश्व लंग कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? 1 अगस्त को मनाया जाता है। दोस्तों आपको इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक देखना है। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पर जाना है आपको, Studykar ऑफिशियल सर्च करेंगे तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और उसे ज्वाइन करेंगे तो आपको PDF भी मिल जाएंगे। PDF हमारे ऐप पर भी उपलब्ध हैं, तो ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
अगर आपको ये लेक्चर पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। चलिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंडियन पंप मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा के वी कार्तिक। कौन बने हैं दोस्तों? के वी कार्तिक बने हैं। तो भारत की पंप निर्माण कंपनियों में से एक है डेक्कन इंडस्ट्रीज, तो उसके प्रबंध निदेशक हैं के वी कार्तिक, तो उन्हें भारतीय पंप निर्माता संघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। के वी कार्तिक की बात करें तो वह भारतीय पंप निर्माता संघ के उनतालीसवें अध्यक्ष बने हैं। अब यहां पर बात आई है अपॉइंटमेंट की, तो हाल ही में कुछ नियुक्तियां डिस्कस करते हैं। जैसे इंफोसिस के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? राफेल नडाल बने हैं। चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकॉन कौन बने हैं? सचिन तेंदुलकर। एनजीटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव। वायकॉम 18 के डिजिटल बिजनेस के नए सीईओ बने हैं किरण मणि। यूआईडीएआई के पार्ट टाइम चेयरमैन बने हैं नीलकंठ मिश्रा। बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर राहुल द्रविड़ जी बने हैं। साउथ इंडियन बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं P R Seshadri. Power finance corporation के सीएमडी बने हैं परमिंदर चोपड़ा। इसके अलावा दोस्तों विश्व एथलेटिक्स के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? आदिल सुमरीवाला। सेबी के पूर्णकालिक सदस्य कौन बने हैं? कमलेश वार्ष्णेय और अमरजीत सिंह। एलआईसी के प्रबंध निदेशक आर दुराई स्वामी बने हैं। प्लग के ब्रांड एम्बेसडर करीना कपूर बनी है। एसबीआई लाइफ के एमडी और सीईओ अमित झिंगरन बने हैं। उड़ीसा उच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं सुभाषिस तलपात्रा। टेस्ला के सीएफओ बने हैं वैभव तनेजा। और कैबिनेट सचिव के रूप में फिर से नियुक्ति किसकी की गई है? राजीव गौबा जी की। और एफबीआई के फील्ड ऑफिस की हेड कौन बनी है? सोहिनी सिन्हा बनी है। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, श्री हनुमान लोक का उद्घाटन मध्य प्रदेश में कहां किया जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका छिंदवाड़ा। तो छिंदवाड़ा में श्री हनुमान लोक का उद्घाटन किया जाएगा। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में श्री महाकाल लोक उज्जैन में है, नर्मदा लोक बनाने की बात की गई है अमरकंटक में, इसी प्रकार से हनुमान लोक बनाया जाएगा छिंदवाड़ा में। तो मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान जी, तो उनके द्वारा छिंदवाड़ा में श्री हनुमान लोक का उद्घाटन भी किया गया है। छिंदवाड़ा जिले के जाम सांवली हनुमान मंदिर में श्री हनुमान लोक का भूमि पूजन अभी हाल ही में चीफ मिनिस्टर के द्वारा किया गया है। उन्होंने इसके अलावा एक और घोषणा की है कि छिंदवाड़ा से एक अलग डिस्ट्रिक्ट बनाया जाएगा जिसका नाम होगा पांडुरना। ठीक है, इसके अलावा अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने ये भी कहा था कि एक पिछौर नाम का एक नया जिला बनाया जाएगा। तो इस प्रकार की घोषणाएं की जा रही हैं सीएम शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। अब देखते हैं कब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा दोस्तों तो आपको इन्फॉर्म करा दिया जाएगा। बात आई है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करते हैं। तो चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान और राज्यसभा के सांसद हैं और मंत्री हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया जी, तो उनके द्वारा दतिया में एक हवाई अड्डे का शिलान्यास किया गया है। पीएम नरेंद्र मोदी ने एमपी के बड़तूमा, जो कि सागर डिस्ट्रिक्ट में है, वहां पर संत रविदास मंदिर की नींव रखी है। मध्य प्रदेश कैबिनेट ने किसान कल्याण योजना के तहत किसानों के लिए छह हजार रुपए की मंजूरी दी है। अभी इससे पहले चार हजार रुपए मिलते थे किसानों को, किस योजना के तहत? किसान कल्याण योजना के तहत अब छह हजार रुपए मिलेंगे। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने अनूपपुर में मां नर्मदा लोक बनाने की अभी हाल ही में घोषणा की थी। मध्य प्रदेश सरकार डिंडोरी में नक्सली गतिविधियों पर नियंत्रण के लिए एसडीओपी कार्यालय स्थापित करने वाली है। भारत में सबसे अधिक बाघ किस स्टेट में है? मध्य प्रदेश में सात सौ पचासी बाघ हैं। और भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग एकेडमी कहां पर खोली गई है? मध्य प्रदेश में खोली गई है। अब हम मध्य प्रदेश की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश का गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। राजधानी भोपाल है। यहाँ पर जिलों की संख्या तिरेपन है। राज्यपाल हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। विधानसभा की दो सौ तीस सीटें हैं, राज्यसभा की ग्यारह सीटें हैं और लोकसभा की उनतीस सीटें हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो इनको भी आप नोट कर लीजिएगा। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ओमकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान और कुनो राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी मध्य प्रदेश में स्थित हैं। आपको याद रखना है कि भारत में एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान जहां पर चीते पाए जाते हैं, उसका नाम क्या है? कुनो राष्ट्रीय उद्यान, जो कि श्योपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी को किस देश का दूसरा सर्वोच्च सम्मान प्राप्त हुआ है? आंसर हो जाएगा ग्रीस। तो देखिए, अभी हाल ही में prime minister Modi ji BRICS summit में शामिल हुए थे, साउथ अफ्रीका गए थे। इसके बाद उन्होंने एक दिन का ग्रीस का दौरा किया है और वो चालीस साल बाद ग्रीस का दौरा करने वाले दूसरे प्राइम मिनिस्टर बने हैं। इससे पहले इंदिरा गांधी जी ने उन्नीस सौ तिरासी में ग्रीस का दौरा किया था। तो याद रखिएगा, ग्रीस का दौरा करने वाले दूसरे प्रधानमंत्री कौन है? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। और दोस्तों, इसी दौरे के दौरान उन्हें ग्रीस के द्वारा Grand Cross of the Order of Honour से सम्मानित किया गया है, जो कि ग्रीस का दूसरा सर्वोच्च सम्मान है। बात करते हैं ग्रीस की, तो ग्रीस यूरोप महाद्वीप में स्थित है। ये जो आप देख पा रहे हैं मैप, ये ग्रीस का मैप है। छोटे-छोटे यहाँ पर आपको टापू दिखाई देंगे, छोटे-छोटे द्वीप दिखाई देंगे, तो यही है ग्रीस।
दोस्तों, इसे यूनान के नाम से भी जाना जाता है। ग्रीस की जो कैपिटल है वो है एथेंस। प्राइम मिनिस्टर हैं क्रियाकोस मित्सोटाकिस। यहाँ की जो करेंसी है वो है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किससे मिला है? आंसर हो जाएगा रॉकेटरी the Nambi effect को। मूवी का नाम जरूर याद रखिएगा, क्या है इस मूवी का नाम? Rocketry the Nambi effect. तो अभी हाल ही में उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की घोषणा की गई है जो कि 2021 के लिए प्रदान किए गए हैं। बात करें अगर हम राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों की या नेशनल फिल्म अवार्ड की, तो ये उन्नीस सौ चौवन से दिए जा रहे हैं। भारतीय फिल्म महोत्सव निदेशालय हर साल इसके समारोह का संचालन करता है। चलिए दोस्तों, विनर डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन विनर रहे हैं उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में। तो बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है रॉकेटरी the Nambi effect को और इसके डायरेक्टर याद जरूर रखना है आपको, आर माधवन है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है निखिल महाजन को गोदावरी फिल्म के लिए। सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म का अवार्ड मिला है ट्रिपल आर मूवी को। नरगिस दत्त पुरस्कार मिला है द कश्मीर फाइल्स को। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है अल्लू अर्जुन को पुष्पा the rise film के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है आलिया भट्ट और कृति सेनन को। तो आलिया भट्ट को उनकी मूवी गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए और कृति सेनन को उनकी मूवी मिमी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का अवार्ड दिया गया है पंकज त्रिपाठी को उनकी फिल्म मिमी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का अवार्ड मिला है पल्लवी जोशी को द कश्मीर फाइल्स के लिए। सर्वश्रेष्ठ बाल कलाकार का पुरस्कार मिला है भाविन रबारी को छैलो सो मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का अवार्ड मिला है सरदार उधम को। इंदिरा गांधी पुरस्कार मिला है मैपडियन को, जो कि विष्णु मोहन की फिल्म है। सर्वश्रेष्ठ पुरुष पार्श्व गायक का जो अवार्ड है या प्लेबैक सिंगर का जो अवार्ड है वो मिला है काल भैरव को ट्रिपल आर मूवी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ महिला प्लेबैक सिंगर का जो अवार्ड है वो मिला है श्रेया घोषाल को इराविन निजल फिल्म के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमनप्रीत सिंह ने आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप में कौन सा मेडल जीता है? आंसर हो जाएगा गोल्ड मेडल। तो दोस्तों, भारतीय निशानेबाज हैं अमनप्रीत सिंह, तो उन्होंने बाकू में आयोजित की जा रही आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप 2023 में पुरुषों की 25 मीटर स्टैंडर्ड पिस्टल शूटिंग स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल किया है। याद रखना है कि जो बाकू है ये कहां पर है दोस्तों? अजरबैजान में है। बात करते हैं आईएसएसएफ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। इसकी स्थापना 1907 में की गई थी। इसके 150 सदस्य हैं। म्यूनिख जर्मनी में इसका हेडक्वार्टर है और इसके अध्यक्ष हैं लुसियानो रॉसी, सचिव हैं विली ग्रिल। और दोस्तों, यह शूटिंग के क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी संस्था मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी ट्वेंटी समिट इंडिया 2023 कहां शुरू हुआ है?
ये नई दिल्ली में शुरू हुआ है। देखिए दोस्तों, जो बी ट्वेंटी है इसका मतलब क्या होता है? बिजनेस ट्वेंटी। तो बिजनेस ट्वेंटी को हम शॉर्ट में वी ट्वेंटी के नाम से जानते हैं। तो जी ट्वेंटी का एक समूह है, यानी कि जी ट्वेंटी में सहायता करने वाला एक समूह है जिसे बी ट्वेंटी बोला जाता है, और इसमें जितनी भी बैठकें होती हैं, जितनी भी चर्चाएं होती हैं, वो बिजनेस को लेकर के की जाती हैं, व्यापार को लेकर के की जाती हैं। तो इसकी जो स्थापना है 2010 में की गई थी और ये जो बी ट्वेंटी समिट हो रहा है 2023 में, ये 25 अगस्त को नई दिल्ली में शुरू हुआ है। बी ट्वेंटी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? एन चंद्रशेखरन है। दोस्तों बात आई है यहाँ पर जी ट्वेंटी की, तो जी ट्वेंटी से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं। तो जी ट्वेंटी की स्थापना 26 सितंबर 1999 को की गई थी। इसमें 19 देश और यूरोपीय यूनियन शामिल हैं। इसका उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्थिरता और सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। जी ट्वेंटी का पहला समिट हुआ था 2008 में वाशिंगटन अमेरिका में। 2022 का सम्मेलन इंडोनेशिया में हुआ है, 2023 का इंडिया में हो रहा है, 2024 का ब्राजील में होगा और 2025 का समिट साउथ अफ्रीका में होगा। दोस्तों जी ट्वेंटी में कौन-कौन से देश शामिल हैं इसको एक बार रिवाइज करते हैं। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, South Korea, Turkey, UK, US और यूरोपीय यूनियन इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में नाश्ता योजना को विस्तारित किया गया है? आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। तो देखिए दोस्तों, तमिलनाडु में एक योजना चलती है स्कूली बच्चों के लिए, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना। तो इसी नाश्ता योजना का अभी हाल ही में विस्तार किया गया है। तो 2022 में ये जो योजना है लॉन्च की गई थी, जिसमें कक्षा 1 से 5 तक के एक दशमलव एक चार लाख से अधिक बच्चों को जो कि सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ते हैं उनको मुफ्त में नाश्ता दिया जाता है, ठीक है, और पोषण से युक्त नाश्ता दिया जाता है। तो अभी इसी योजना का विस्तार किया गया है। दोस्तों यहाँ पर हम कुछ राज्यों की योजनाएं भी डिस्कस करते हैं, जैसे शक्ति योजना कर्नाटक से रिलेटेड है, लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश से, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना उत्तर प्रदेश से, आसरा पेंशन योजना तेलंगाना से, अम्मा योजना और वात्सल्य योजना सिक्किम से रिलेटेड है, चिराग योजना हरियाणा से, अंडा और दूध योजना केरल से, नारी को नमन योजना हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है। अगला प्रश्न है, लड़ाकू विमान तेजस से किस मिसाइल का परीक्षण किया गया है? आंसर हो जाएगा अस्त्र मिसाइल का। तो अभी हाल ही में अस्त्र मिसाइल का तेजस लड़ाकू विमान से परीक्षण किया गया है। और ये जो अस्त्र मिसाइल है ये इंडिजीनियस मिसाइल है, यानी स्वदेशी मिसाइल है, और ये हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। इसका टेस्ट कब हुआ था? 23 अगस्त 2023 को। कहां पर हुआ है इसका टेस्ट? तो गोवा के तट पर इसका टेस्ट किया गया है।
किस विमान से किया गया है? तो तेजस विमान से किया गया है। कितनी ऊंचाई पर इसका परीक्षण किया गया है? तो लगभग 20,000 फीट की ऊंचाई पर इसका परीक्षण किया गया है। दोस्तों जो अस्त्र मिसाइल है यह स्वदेशी बियॉन्ड विजुअल रेंज यानी बीवीआर हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल है और इसकी जो स्पीड है वो है पांच हजार पांच सौ छप्पन दशमलव छह किलोमीटर प्रति घंटा। लास्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के नंदयाला जिले में 5314 मेगावाट की तीन नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं की आधारशिला रखी गई है? आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, तो उनके द्वारा नंदयाला जिले में 5314 मेगावाट बिजली उत्पादन करने के लिए तीन नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं की आधारशिला रखी गई है। बात आई है आंध्र प्रदेश की, तो दोस्तों आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल हैं वो हैं एस अब्दुल नजीर और इसका जो गठन है वो 1956 में किया गया था। मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी। विधानसभा की 176 सीटें हैं, राज्यसभा की 11 सीटें हैं और लोकसभा की 25 सीटें हैं। यहां पर आप आंध्र प्रदेश की लोकेशन देख सकते हैं। चलिए अब कल के current affairs को एक बार रिवाइज करते हैं, फिर जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, ब्रिक्स में कितने नए देश शामिल हुए हैं? छह। चेस वर्ल्ड कप 2023 का खिताब किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के द्वारा किस देश की सदस्यता रद्द की गई है? भारत की। मेरा बिल मेरा अधिकार प्रोत्साहन योजना केंद्र सरकार के द्वारा कब से शुरू की जाएगी? 1 सितंबर 2023 से। सी राधा कृष्ण राव का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह एक गणितज्ञ थे। भारत के पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? केरल में। खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? अस्मिता महिला लीग। ई गवर्नेंस पर 26वां राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ शुरू हुआ है? इंदौर में। इन्फोसिस के ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? राफेल नडाल। पोषण जागरूकता सूचकांक 2023 में कौन सा राज्य पहले स्थान पर है? पंजाब। तो ये थे कल के current affairs के क्वेश्चन। चलिए दोस्तों आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करते हैं भारत के प्रमुख युद्ध। तो खानवा का युद्ध 1527 में हुआ था, चंदेरी का युद्ध 1528 में, घाघरा का युद्ध 1529 में और दोराह का युद्ध 1532 में, चौसा का युद्ध 1539 में और कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध 1540 में हुआ था, हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में हुआ था और अहमदनगर का युद्ध सन 1600 में हुआ था। तो ये है भारत के प्रमुख युद्ध। दोस्तों कल के current affairs में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर है साउथ अफ्रीका। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर साउथ अफ्रीका ही दिया हुआ है। कुछ लोगों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से डिटेल में बताया हुआ है। तो इसी प्रकार से आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज का क्वेश्चन है, महिला समानता दिवस कब मनाया जाता है? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।